दोस्तों यदि आप में चाहते हैं जो आपका मुबाइल है वो किसी भी चार्जर से 10 गुना ज्यादा फास्ट चार्ज हो मालेजे कि यदि आपका मुबाइल अभी 2 घंटे में चार्ज होता है तो आपका मुबाइल केवल और केवल 230 मिनिट में चार्ज हो जाएगा मान लिएजे कि अभी आपका मुबाइल एक घंटे में चार्ज होता है सूपर मोड चार्जिंग मोड से तो आपका मुबाइल केवल और केवल दोस्तो 20 या फिर 25 विनिट तक फूल चार्ज हो जाएगा मेरे केश में दोस्तो ऐसा ये है मेरा मुबाइल जो है सूपर फास्ट मोड में चार्ज होता है जो कि दोस्तो केवल 30 या 25 विनिट में पूरा चार्ज हो जाता है लेकिन क्योंकि दोस्तो मेरा जो चार्ज है वो थोड़ा कमजोर है अधरवाई जो मेरा मुबाईल है ये भी पूरा 30 मिनिट में फुल चार्ज हो सकता है तो आप कैसे दोस्तो अपने मुबाईल में इस तरह का चार्जिंग मोड का अक्टिवेट करेंगे जुरूरी नहीं है दोस्तो आपके पास भोछधा महंगा मुबाईल हो तब आपके मुबाईल में ये अक्टिवेट होगा आप अपने नौर्मल से सफते मुबाईल में भी Android मुबाईल में आप अपने मुबाईल में थोड़ा वीडियो को ध्यान से देगना ध्यान से समना तेले दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं आप पर जरूर से इस वीडियो को share करना और वीडियो को like जरूर करना comment जरूर करना very nice वीडियो अब दोस्ता आपको करना क्या है अपने वाल में super fast mode को activate करने के लिए अपने वाल में 3 setting करने है जैसे आप 3 series setting तंक हो जाएंगे आपका काम हो जाएगा पहले setting के लिए आपको क् option हो सकता है वाली setting में आपको जाना है यहां पर ऊपर search कर लेना बैंटरी अगर आपको नहीं मिलता है तो इसका नाम होगा power saving लेकिन रूख यह भी इसको ओन नहीं करना है दोस्तों मैं इसको ओन करने के लिए नहीं कह रहा हूं पहले यहाँ पर थोड़ा समझे, आपको power saving mode directly on नहीं करना है, इसके उपर किलिक करना है, जहाँ पर लिखा हुआ है power saving, आपको यहाँ पर किलिक करना है, जैसे आप यहाँ पर किलिक करेंगे, अभी आपको demo दिखाता हुआ practically, लोग क्या करते हैं दोस्तों, direct power saving mode को on कर दिया, सोस्ते हैं काम हो गया, अब दोस्तों इसका काम यह नहीं होता है, इसके आपकी battery super fast charge नहीं होगी, अगर आपको super fast battery charge करना है with power saving, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, अभी धियान से देखना, यहाँ पर 13 hours 55 minute है, यहाँ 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 पर 13 hours 55 minute है, यहाँ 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 ओन करता हूँ, turn of always on display, यहाँ ने बंद किया, यहाँ पर 15 घंटे 21 minute हो गया, यहाँ पर limit CPU speed 70% वाले setting ओन करी, यहाँ पर 15 घंटे 24 minute हो गया, decrease brightness by 10% वाले setting ओन करी, 16 घंटे 22 minute हो गया, limit app and home screen setting वाले ओन करी, यहाँ पर 2 day 2 hour, 13 घंटे से 2 दिन तक मैंने अपनी battery की limit को बढ़ हो गई है यहाँ पर, okay, demo आपके सामने है, अब यहाँ पर दोस्तों, super fast charge करने के लिए आपको अपने वाल की power save mode को भी own कर देना है, जैसे मैं आपको बता, direct own नहीं करना है, पहले own करना है, उसके बाद जो है own करने है setting, अब आपका mobile black and white हो जाएगा, आपका mobile charging पे लगाना है, और दोस्तों इस तरीके से छोड़ देना है, अब आपका mobile क्या होगा दोस्तों, fast charge होगा लेकिन इतना भी नहीं होगा, क्योंकि भी second setting बागी है, और दोस्तों ध्यान नखना, मैंने जिसे थोड़ी गलती होगी, मैंने पहले setting आपको बता दे, दूसरे setting आपको पहले setting क किलिक करेंगे, वापिशन नोर्मल मोर्ड में आपका mobile लजेगा, कितना time लगाए थोटा सा काम करने में, जिसे कि आप अपना 1.5 घंटा बचा सकते हो, लेकिन दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया, यह वाले setting करने से पहले, आपको दो पहले setting भी कर लीनी है, तो पहले setting कौन सी है, थोड़ा ध्यान से देखना, आपको क्या करना है दोस्तों, आपको अपने mobile की setting में जाना है, वापिस से आपको battery setting में जाना है दोस्तों, बैटरी setting में जाने के बाद, यहाँ पर आने के बाद दोस्तों आपको battery पर click करना है, बैटरी पर click करने के बाद नीचे ज आपको क्या करना है यह तीसरे नमडर की सेटिंग करने है यह आपको। पर फास्ट चार्जिंग है भी तो भी आप जो है मतलब अल्टीमेट शूपर फास्टिंग चार्जिंग सपीड से अपने वालों को फास्ट चार्ज कर सकते हो ओके लेकिन ध्यान नहीं तो मैंने आपको सूरू में से बताई थी वह लाश्ट में करने हैं आपको पहले दो क्लिक करेंगे जब आप पहली बार उपन करेंगे बैंट्री टर्बो चार्ज पर क्लिक करेंगे यहां पर देखिए एक्स्ट्री मोड है इस पर आप क्लिक करेंगे यहां पर है फास्ट मोड सोलो मोड आपको एक्स्ट्री मोड लेकर जाना है फास्ट मोड तो आपके वाल म सिंपल क्या करना है ओके दोस्तों जैसे यह अप्लिकेशन डाउनलोड कर लेते हैं आप यह ओपन हो जाती है यहां पर आपने एक्ट्री मोड को ओपन कर दिया है अब यहां पर देके निचा रहे लिगावा ओप्टिमाज बैटरी चार्ज मैनेजिंग रिसेंट टैप और फो ओन करने के बाद आपको यहां पर यह देख सकते आप गोला यह गोला मिलेगा इस पर आपको क्या काम करना है दोस्तों किलिक करना है अब दोस्तों जैसे आपने इस पर क्लिक किया एक्ट्स पर क्लिक किया यह जो आपकी सेटिंग है यह ओन हो जाती है अब यहां पर आपको यह यहां पर green tick की रहना चाहिए यदि यह green tick आ रहा है तो आपका काम done हो चुका है और अब आप यदि अपने mobile को किसी भी mobile charger से charge करेंगे ओके ध्यान लेकिन दोस्तो saving mode आपको own करना है ओके इसको direct notification से भी कर सकते हो जैसे आप पहले वाले setting कर ले तो यह आप पावर से उंग मोड जैसे आप इसको own कर देंगे ओके वाइल चार्जिंग पर लगागा कर छोड़ देंगे यहां पर click करेंगे और टर्ण ओपावर सेंग मोड पर किलिक जो है कर देंगे ओके सेकंड़ का काम है और तो सेटिंग माइन आपको बताया है शूपर फार्ट मोड चार्ज करने के लिए अप्लिकेस रिका लिंग निचे हुआ हुआ है